आज आपके साथ में कुकिंग एंड किचन टिप्स लेकर के आई हूँ। नंबर वन, पकौड़े को ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बनाने के लिए मिश्रण में थोड़ा सा दूध मिला दें। ध्यान रखें नमक दूध के बाद में मिलाएँ, इससे पकौड़ी कुरकुरी बनेंगी। नंबर टू, चावल की खीर बनाते समय उसमें चुटकी भर नमक डाल दें, इससे खीर की मीठी कम लगेगी और टेस्ट दो गुना बढ़ जाता है। नंबर थ्री, आलू के पराठे को टेस्टी बनाने के लिए आलू के मसाले में कसूरी मेथी और मैगी मसाला मिला लें, स्वाद दोगुना हो जाएगा। नंबर फोर, कढ़ी बनाते समय दही फट जाता है तो कढ़ी बनाई तो उसे लगातार चलाते रहें जब तक उसमें अच्छे से उबाल ना आ जाए। उसके बाद नमक मिलाएँ, दही नहीं फटेगा। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर फाइव, पनीर को एक बर्तन में पानी भरकर रखें। इसमें पानी पनीर ताज़ा बना रहेगा और पानी को कुछ कुछ घंटे में बदलते रहें। नंबर सिक्स, इडली या डोसा बनाते समय उसकी सामग्री में एक चम्मच मेथी दाना डालकर बटर बैटर बनाएँ। इससे इडली का टेस्ट अच्छा आता है। नंबर सेवन, चावल बनाते समय पानी का अंदाज़ा रखना बहुत ही कठिन काम है, इसलिए अगर पानी कम या ज़्यादा हो जाता है तो चावल बनाते समय एक चम्मच तेल और नींबू की रस की कुछ बूंदें डाल दें, चावल खिले खिले बनेंगे। नंबर एट, नूडल्स उबालते समय चिपक जाते हैं तो उबालने के बाद छलनी में छानकर फ्रिज के ठंडे पानी से धो लें। ऐसा करने से नूडल्स चिपकेंगे नहीं। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर नाइन, प्रोटीन से भरी दाल कुछ लोग नहीं खाते हैं। इसके लिए दाल बनाते समय उसमें चुटकी भर हल्दी और चार पाँच बूंदें बादाम के तेल की डाल दें। जो नहीं खाते हैं वह भी खाने लगेंगे। नंबर टेन, केक घर पर बनाते हैं तो एक चम्मच चीनी को पानी में जब तक उबालें जब तक कि चीनी भूरे रंग की ना हो जाए, फिर इसे केक के बैटर में मिला लें। इससे स्वाद और रंग दोनों अच्छे हो जाएंगे। नंबर इलेवन, आलू जैसी कोई भी चीज़ उबालने उबालने रख रहे हैं तो ढक्कन बंद करके रखें। इससे उबालने की प्रक्रिया तेज़ गति से होगी और आपका समय बच जाएगा। इसके अलावा भी कुकिंग करते समय खाना ढककर पकाने से जल्दी पकता है और पोषक तत्व भी खाने में बने रहते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर ट्वेल्व, चावल और दाल को भिगोकर पकाएं। इससे इन्हें पकाने में कम वक्त लगेगा क्योंकि चावल और दाल को भिगोने पर पचाने आसान हो जाते हैं। नंबर थर्टीन, फ्रोज़न बटर को पिघलने के लिए उन्हें कद्दूकस करें। अवन में बटर को रखने में जितना वक्त लगेगा उससे कम वक्त में कद्दूकस किया हुआ बटर पिघल जाएगा। नंबर फोर्टीन, सब्जी पकाने के लिए आपके पास ज़्यादा वक्त ना हो तो उसे बारीक कट सब काटें। सब्जियों का आकार जितना छोटा होगा पकाने में उतना ही कम वक्त लगेगा। नंबर फिफ्टीन, किसी भी तरह के बीज या साबुत अनाज को भिगोते वक्त उसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालें, इससे वह पकने में कम समय लेते हैं।
नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर सिक्सटीन, ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाने के लिए सफ़ेद प्याज का इस्तेमाल करें। यह लाल प्याज के मुकाबले बहुत कम पानी रिलीज़ करते हैं, जिससे ग्रेवी जल्दी गाढ़ी हो जाती है। साथ ही ग्रेवी में धनिया पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ तो उसे भी जल्दी डालें, इससे ग्रेवी जल्दी भुन जाती है। नंबर सेवनटीन, पालक की सब्ज़ी कम लोग टेस्टी बना पाते हैं, इसलिए लोग जब पालक की सब्ज़ी बनाते हैं तो वह गीली हो जाती है और उसका टेस्ट बिगड़ जाता है। पालक को टेस्टी बनाने के लिए उसको धोकर कपड़े पर छानकर सुख सुखा लेना चाहिए। नंबर एटीन, कई दिशा में लहसुन डालने के बावजूद भी टेस्ट अच्छी अच्छा नहीं आता है। इसका कारण है लहसुन का जल जाना। लहसुन की धीमी आंच पर पकाना चाहिए चाहिए, उसका रंग ब्राउन होने पर पकाना बंद कर देना चाहिए। तो सब्जी में आप लहसुन अगर डाल रहे हैं तो अगर उसमें ब्राउन कलर आ जाता है उससे ज़्यादा उसे ना पकाएं और धीमी आग पर ही उसे ब्राउन करें। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर नाइनटीन, हींग हमेशा सब्जी या दाल बनने के बाद ऊपर से डालें, इससे हींग की अच्छी महक आएगी और पाचन शक्ति भी बढ़ेगी। नंबर ट्वेंटी, टमाटर का सूप बनाते समय उसमें थोड़ा सा पुदीने का पाउडर डालने से उसका स्वाद सुगंध दोनों बढ़ जाती हैं। नंबर ट्वेंटी वन, दूध फटने का आभास हो तो उसमें एक चम्मच पानी और आधा चम्मच बेकिंग सोडा डालकर मिलाने उबलते से दूध नहीं फटेगा। नंबर ट्वेंटी टू, मूंग दाल के चीले बनाते समय दाल में चावल का आटा मिला लें, इससे चीले क्रिस्पी टेस्टी बनेंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर ट्वेंटी थ्री, अगर चावल जल जाएं तो उसके ऊपर वाइट ब्रेड की स्लाइस रख दें, इससे जलने की बदबू नहीं आएगी। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर ट्वेंटी फोर, नींबू के अचार में नमक के दाने पड़ जाएं तो उसमें थोड़ी सी चीनी डाल दें, इससे अचार दोबारा ताज़ा हो जाएगा। नंबर ट्वेंटी फाइव, दही बड़े बनाने के लिए दाल पीस रही हैं तो उसमें थोड़ा सा सूजी मिला दें, इससे बड़े ज़्यादा नरम और स्वादिष्ट बनेंगे। ट्वेंटी सिक्स, अगर आप लौकी का हलवा बना रही हैं तो उसमें मलाई डालकर भूनें, इससे हलवे का स्वाद और भी बढ़ जाता है। ट्वेंटी सेवन, खीर बनाने के लिए हमेशा भारी बर्तन का इस्तेमाल करें ताकि दूध न जले। हैं फ्रेंड्स, एक वीडियो को लाइक ज़रूर करें। नंबर ट्वेंटी एट, गरम तेल में जीरा और प्याज भुनने के बाद हल्दी और फिर सब्जी मिक्स करें, इससे सब्जी का कलर अच्छा आएगा। नंबर ट्वेंटी नाइन, भिंडी काटते समय चाकू पर नींबू का रस लगा लें, इससे भिंडी की लेस नहीं चिपकेगी। क्या होता है ना कि जब हम भिंडी कट करते हैं तो काफ़ी मतलब चिपचिपा सा हो जाता है चाकू पर, तो आप नींबू का रस लगाएंगे तो आसानी से कट हो जाएंगी। नंबर थर्टी, फ्रिज में लगे दाग धब्बों को दूर करने के लिए नींबू को काटकर उस पर नमक लगाकर रगड़ें, इससे दाग धब्बे साफ हो जाएंगे।
नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर थर्टी वन। फ्रेंड्स, सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को, क्योंकि सब्सक्राइब करना एकदम फ्री होता है। नंबर थर्टी वन, बैंगन को भूनने से पहले इन पर थोड़ा सा तेल लगा लें। ऐसा करने से इनका छिलका आसानी से उतर जाएगा। थर्टी टू, अगर सूखी सब्जी में नमक तेज हो जाए तो उसमें थोड़ा सा बेसन मिला लें, इससे एक्स्ट्रा नमक थोड़ा कम हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं थर्टी थ्री। नेक्स्ट देख लेते हैं थर्टी थ्री, फूल गोभी को पकाने पर उसका रंग चला जाता है, ऐसा ना हो इसके लिए फूल गोभी की सब्जी में एक चम्मच दूध या फिर सिरका डालें। नेक्स्ट देख लेते हैं थर्टी फोर, सब्जी में नमक और मिर्च ज़्यादा हो जाएं तो आप नींबू के रस का इस्तेमाल करें। नींबू का रस सब्जी, दाल या पुलाव में डालने से तीखापन तो कम होगा, साथ ही खाने में स्वाद भी बढ़ जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छा टिप्स होता है, नमक या फिर मिर्च ज़्यादा हो जाने पर आप नींबू का इस्तेमाल कर सकती हैं। थर्टी फाइव, पराठे बनाते समय अगर आप उबले आलू को कद्दूकस करके डाल दें तो इससे पराठे का टेस्ट बढ़ जाता है। तेल की बजाय देसी घी में सेकें तो स्वाद और दोगुना हो जाता है पराठे का।
टिप्स नंबर थर्टी सिक्स, क्या आप भी दही को स्टील या फिर प्लास्टिक के बर्तन में रखते हैं? अगर हाँ तो अब आपको दही स्टोर करने के लिए कांच के बर्तन का इस्तेमाल करना चाहिए। कांच का बर्तन दही में खटास को पैदा होने से रोक सकता है। गर्मी में भूल कर भी स्टील या प्लास्टिक के बर्तन में दही ना रखें, दही खट्टा नहीं होगा गर्मियों में भी। तो अगर दही आपका खट्टा हो जाता है, खासकर गर्मियों में ज़्यादा शिकायत होती है खट्टा होने की, तो आप कांच के बर्तन का इस्तेमाल करें, बिल्कुल भी दही खट्टा नहीं होगा। नंबर थर्टी सेवन देख लेते हैं। उपमा या खीर बनाने के दौरान कई बार उनके जलने की शिकायत सामने आती है। हमेशा उपमा खीर जैसी चीज़ें बनाने के लिए मोटे तले वाले बर्तन का उपयोग करें, डिश के जलने की परेशानी दूर हो जाएगी। तो अगर आप खीर या उपमा बना रहे हैं तो मोटे तले का बर्तन इस्तेमाल करें तो नीचे नहीं लगता है बर्तन। बर्तन अगर हल्का बर्तन लेंगे तो उसमें नीचे लग जाने जल जाता है। थर्टी एट, दाल बनाने के दौरान कई बार उसमें झाग पैदा हो जाता है और दाल छलकने भी लगती है। अगर आप अक्सर इस तरह की परेशानी का सामना करते हैं तो दाल उबालने के दौरान पानी में एक टीस्पून तेल डाल लें, इससे झाग, दाल में झाग आना बंद हो जाएगा। तो आप उसमें एक चम्मच तेल डाल दें या फिर देसी घी डाल दें दाल उबालते समय, जिससे कि उसका पानी ऊपर नहीं आएगा बर्तन से। तो ये थी आज की किचन कुकिंग टिप्स। कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.